आदरणीय मोदी जी को तीसरी बार एनडीए का नेता चुने जाने पर वरिष्ठ भाजपा नेता पंकज मेहता की ओर से हार्दिक बधाई एवं शुभकामनाएँ। एनएसयूआई जिलाध्यक्ष विशाल मेवाड़ा के नेतृत्व में शनिवार को कोटा स्थित महाविद्यालयों में छात्रों द्वारा जोरदार प्रदर्शन किया गया। एनएसयूआई संगठन ने पेपर लीक और रिजल्ट में धांधली के आरोपों पर नीट परीक्षा को रद्द करने की मांग की। विशाल मेवाड़ा ने बताया कि पेपर लीक की बात सामने आने के बावजूद भी परीक्षा आयोजित कर दी गई और परिणाम जल्दबाजी में जारी कर दिए गए, जो एनटीए पर सवाल खड़े करते हैं। उन्होंने कहा कि सरकारी चुप्पी इस अन्याय में संलिप्तता को दर्शाती है। एनएसयूआई ने सीबीआई जाँच की मांग करते हुए पेपर लीक हुई परीक्षा को रद्द करने और पुनः परीक्षा आयोजित कर पीड़ित छात्रों को न्याय दिलाने की अपील की। प्रदर्शन में पूर्व छात्र संघ उपाध्यक्ष किशन भाटिया, पूर्व जिला महासचिव अंकित पांचाल, छात्र नेता मोहित वाल्मीकि, अन्य छात्र मौजूद थे।
आज nsui kota द्वारा राजकीय महाविद्यालय के बाहर हस्ताक्षर अभियान और प्रदर्शन किया गया, जिसमें मांग करी गई कि नीट की परीक्षा दोबारा कराई जाए, जो परीक्षा हुई है उसको रद्द किया जाए और केंद्र में जो सरकार थी, मोदी सरकार, जिसने एनटीए को ये ज़िम्मेदारी दी थी कि नीट की परीक्षा सही तरीके से कराई जाए, पर उस तरीके से ये परीक्षा नहीं हो पाई। जो एनटीए द्वारा रिजल्ट घोषित किया गया, उसमें कई छात्रों के इस तरह के नंबर्स आ रखे हैं 718 से 719 जो प्रैक्टिकल में पॉसिबल नहीं है। तो हमारी मांग थी कि इस परीक्षा को दोबारा से कराया जाए और छात्रों के बीच में जाकर हम लोगों ने उनके विचार जाने, उन्होंने जो विचार व्यक्त करे उसमें भी यही उनका कहना था कि हम लोगों ने जो साल भर, दो साल, तीन साल से मेहनत कर रहे हैं, हमारा जो जज्बा है वो डाउन किया है एनटीए ने, जिसके कारण से ये परीक्षा दोबारा से कराई जानी चाहिए।
वरिष्ठ भाजपा नेता पंकज मेहता की ओर से माननीय श्री ओम बिरला जी को लोकसभा चुनाव 2024 में जीत की हार्दिक बधाई एवं शुभकामनाएँ।
दिन भर की सारी अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करें Rajasthan कवरेज को और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप रहे अपडेटेड हमेशा।